आज मैं जानूंगा कि फिंटोज़ में किस तरह से डिपॉजिट करते हैं। उसके लिए डिपॉजिट करने के लिए आपका सबसे पहले फिंटोज़ में एक अकाउंट क्रिएट होना चाहिए, जो हमारा यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ऑलरेडी हमारा एक अकाउंट क्रिएट हो चुका है। और पिछले वाले वीडियो में भी मैं बताया था कि किस तरह से अकाउंट क्रिएट होता है। और दूसरा, आपको एक बाइनेंस में अकाउंट क्रिएट होना चाहिए, जो मैं पिछले वीडियो में भी बता चुका हूँ कि किस तरह से बाइनेंस अकाउंट क्रिएट करते हैं। तो आज मैं बस यही जानना चाहता हूँ कि किस तरह से फिंटोज़ में अकाउंट में मैं डिपॉजिट करूँगा। सबसे पहले आपको बाइनेंस में USDT परचेज़ करना पड़ता है। तो मैं सबसे पहले अपने एक बाइनेंस में जाऊँगा, ये वाली बाइनेंस में जा कर के मैं USDT परचेज़ करूँगा। मैं बाइनेंस में क्लिक किया। क्लिक करते ही बाइनेंस के हमारे होम पेज में ये टॉप मोस्ट में आप देख पाएंगे, इस जगह पे एक पी टू पी ट्रेडिंग है। आपको बस उस पी टू पी ट्रेडिंग में क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारा यहाँ पे टॉप में आप देखेंगे इस जगह पे एक बाई ऑप्शन दिख रहा है, जो नीचे में USDT ऑलरेडी सिलेक्टेड है। तो मैं यहाँ पे USDT बाई करने आया हूँ, ठीक है। तो मैं फिंटोज़ में मैं 100 USDT डिपॉजिट करना है, जिसके लिए आपको एटलीस्ट यहाँ से 105 प्लस आप USDT परचेस करना होगा। तो मैं फ़िल्टर में सबसे पहले आप एक फ़िल्टर लगा दीजिएगा, ये इस जगह पे फ़िल्टर फ़िल्टर लगाइएगा। फ़िल्टर में लगा के आपको देखना है कि आपको कितने अमाउंट परचेज़ करने हैं। तो मैं एक एवरेज 9400 का एक फ़िल्टर लगाया और मैं कंफर्म किया। कंफर्म करते ही ये सारे कुछ ट्रेडर है जिनके पास USDT है, जिससे मैं परचेज़ कर सकता हूँ। तो मैं एक रैंडमली कोई भी एक ट्रेडर को मैं सिलेक्ट करता हूँ, जैसे कि मैं ये वाले ट्रेडर को सिलेक्ट कर रहा हूँ। जस्ट अ मिनट, ये वाली ट्रेडर को के के सिंह, मैं इनको ट्रेड, इनके लिए मैं एक बाई पे क्लिक किया। बाई पे क्लिक, इस जगह पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले बाई पे क्लिक करते ही मुझे ये एक इंटरफेस ऑन हो चुका है। तो मैं यहाँ पे अमाउंट इंटर करूँगा 9400। 9400 इंटर करते ही ये वाली ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, बाई विथ ज़ीरो फीस। मैंने यहाँ पे क्लिक किया।
क्लिक करते ही आपको देखेंगे कि यहाँ पे मेक पेमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, पर उससे पहले हम कंफर्म होंगे कि हमारा जो के के सिंह जी है जिनसे मैं परचेज़ कर रहा हूँ वो ऑनलाइन है कि नहीं। तो मैं उनका एक चैट वाली ऑप्शन है, मैं उस जगह पे क्लिक करूँगा और उनको मैं जस्ट एक मैसेज करूँगा, हेलो या हाई कुछ भी, आर यू ऑनलाइन। मैं एक, उनको एक मैसेज डाला, उन्होंने कंफर्म किया कि यस मैं ऑनलाइन हूँ और आप पेमेंट करें। तो मैं बैक जा कर के मैं मेक पेमेंट पे क्लिक किया। देखिए यहाँ पे उन, उन, वो पेमेंट जो है वो यूपीआई माध्यम से भी लेते हैं, ठीक है। तो मैं यूपीआई पे इस वाली जगह पे यूपीआई पे मैं क्लिक करूँगा। तो मैं यूपीआई पे क्लिक किया, उनका यूपीआई आईडी जो है वो मैं ये वाली आईडी को मैं इस जगह से कॉपी करूँगा। मैं कॉपी कर चुका, कॉपी सक्सेसफुल। अब मैं हमारा जो कॉपी करने के बाद हमारा जो फ़ोन पे है उस फ़ोन पे पे मैं जाऊंगा। फ़ोन पे या गूगल पे आप कहीं से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो मैं गूगल पे पे सिलेक्ट किया। गूगल पे पे सिलेक्ट करते ही आप यूपीआई पे क्लिक करेंगे। यूपीआई पे क्लिक करते ही जो मैं यूपीआई कॉपी किया था उसको यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। फिर इसके बाद कंटिन्यू, कंटिन्यू पे करते समय आप ये कंफर्म हो जाएंगे कि यहाँ पे जो नाम आपने दिया था वो नाम हमारा मैच कर रहा है कि नहीं। कमलेश महतो यहाँ पे दिखा रहा है और यहाँ पे भी कमलेश कुमार महतो ही दिखा रहा है। तो मैं 9400 यहाँ पे उनको पेमेंट कर चुका। आप अपना पिन कोड डालेंगे। यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। ये पेमेंट जो किए उसका एक स्क्रीनशॉट आप अपने पास रखेंगे, जैसे ने मैंने किया। उसके बाद यहाँ पे आकर के ट्रांसफ़र नोटिफाई सेलर ये वाली कॉलम पे आप, ये वाली कॉलम पे जैसे ही आपने पेमेंट कर, कर दिया, आप इस जगह पे कंफर्म कर देंगे कि मैंने आपको पेमेंट कर दिया है। करने के बाद उनका चैट वाली ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। करते ही उनको एक जो आपने स्क्रीनशॉट लिया था स्क्रीनशॉट को यहाँ पे अपलोड कर देंगे, कंफर्म।
यहाँ पे मैंने लिख दिया payment done, please release my USDT। अब आपका जो जिससे मैं परचेज़ किया हूँ वो आपको आपका USDT release करेंगे आपका पेमेंट होने के बाद। मैंने उनको पेमेंट डाल दिया है, थोड़ा वेट करना होगा। हमारा पेमेंट करने के बाद जस्ट वॉलेट में शो देखिए हमारा USDT आ गया है। यहाँ पे शो करेगा आपको USDT। यहाँ पे आपका USDT मेरा हमारा पहले से 9 USDT था जो, अ, 105 USDT already add हुआ, जो टोटल 114 USDT का आसपास में आ चुका है। अब इसके बाद आपका जो मेन काम है वो आप यहाँ पे आपका जो USDT आया है वो फंडिंग में USDT पड़ा हुआ है। देखिए एक सौ पाँच डॉलर, एक सौ पाँच डॉलर पॉइंट सेवन सेवन। आप बोलेंगे कि ये फंडिंग बैलेंस कहाँ से आया है। आप जस्ट वॉलेट में क्लिक करेंगे, वॉलेट में क्लिक करते ही ऑलमोस्ट टॉप मोस्ट ऊपर में ये एक फंडिंग वॉलेट है। ये जस्ट अ मिनट, ये फंडिंग बैलेंस जो आपको टॉप में दिख रहा है, ये फंडिंग बैलेंस में आपको क्लिक करना है। फंडिंग बैलेंस से ट्रांसफ़र करके मुझे स्पॉट में लाना है। तो ये फंडिंग बैलेंस में ऑलरेडी हमारा ये फंडिंग बैलेंस में अमाउंट शो कर रहा है। ओके, ये फंडिंग बैलेंस में अमाउंट को मैं ट्रांसफ़र करूँगा। तो जस्ट मैं इस जस्ट ट्रांसफ़र वाली बटन पे क्लिक करूँगा। मैंने ट्रांसफ़र वाली बटन पे क्लिक किया। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि फंडिंग बैलेंस जो है हमारा वो स्पॉट बैलेंस में जा रहा है। और स्पॉट बैलेंस से फंडिंग बैलेंस, क्या हमारा फंडिंग बैलेंस था USDT। यहाँ पे सर्च ऑप्शन में जाएंगे, USDT लिखेंगे, ये हमारा दिख रहा है USDT, USDT। इस USDT को मैं स्पॉट में ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, तो मैं इस पर क्लिक किया। फंडिंग बैलेंस से स्पॉट बैलेंस में ये हमने ये मैक्स, ये नीचे वाली ऑप्शन है मैक्स, इसमें क्लिक करेंगे। मैक्स में क्लिक करते ही हमारा जितना भी फंडिंग बैलेंस में अमाउंट पड़ा था वो स्पॉट वॉलेट में चला जाएगा। कंफर्म में क्लिक करेंगे, ट्रांसफ़र सक्सेसफुल। तो हमारा जो था ये स्पॉट में वो बैलेंस आ चुका है।
अब इसके बाद हमको मेन जो काम करना है वो यहाँ पे हमारा जो भी ट्रांसफ़र करना था ऑलरेडी ट्रांसफ़र हो चुका है USDT। Fintoch में कुछ अमाउंट को ट्रांसफ़र करने के लिए हमारा BNB भी रखना पड़ेगा जो चार्जेस कटता है। तो उसके लिए मैं इस होम पेज से मैं नेक्स्ट BNB को कुछ ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, तो मैं ट्रेड में क्लिक करूँगा। ट्रेड में क्लिक करने के बाद ऊपर की जगह पे स्पॉट का पास में ही एक कन्वर्ट बोलकर के ऑप्शन है, उस जगह पे मैं क्लिक करूँगा। कन्वर्ट में क्लिक करते ही हमारा USDT से कुछ अमाउंट को ट्रांसफ़र करना है, मीन्स 4.5 को USDT से मैं यहाँ पे BNB, BNB में मैं अमाउंट को ट्रांसफ़र कर दूंगा USDT से BNB। अब इसके बाद प्रीव्यू कन्वर्शन में क्लिक करूंगा, convert, conversion successfully. View history में भी जाके आप देख सकते हैं कि आपका अमाउंट जो है वो कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हमारा जो बाइनेंस का मेन जो अमाउंट लेना था, कन्वर्ट करवाना था, वो ऑलरेडी हमारा हो चुका है। आप यहाँ पे शो देख पाएंगे कि आपका इस जगह पे और इस जगह पे BNB और USDT mainly यही दो चीज़ है जो आपको अमाउंट को ट्रांसफ़र करके आपको फिंटोज में डालना है। इसके बाद मैं अपना फिंटोज ऐप्स को खोलूँगा। फिंटोज ऐप्स खोलते ही मैं वॉलेट का ऑप्शन में जाऊंगा। सबसे पहले मैं BNB को अमाउंट को ट्रांसफ़र करूंगा। BNB पे क्लिक करूंगा। जस्ट आप फिर से मैं बैक करता हूं, वॉलेट में क्लिक करेंगे। वॉलेट में क्लिक करते ही आप BNB ये वाली जगह पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपका एक है रिसीव और एक ट्रांसफ़र। रिसीव मीन्स मैं बाइनेंस से अमाउंट को फिंटोज में ला रहा हूँ, मीन्स मैं रिसीव कर रहा हूँ, इस वाली जगह पे मैं क्लिक करूँगा। रिसीव में क्लिक करते ही हम दो माध्यम से इसको ले सकते हैं, या तो इस जगह को स्कैनर को ये स्कैन कर सकते हैं, हम ले सकते हैं अमाउंट, या मैं इस जगह पे कॉपी वाली ऑप्शन पे क्लिक करके एड्रेस को मैं कॉपी कर सकता हूँ। तो मैं इसको कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद मैं फिर से बाइनेंस में आ जाऊंगा। बाइनेंस में आते ही मैं BNB पे क्लिक करूंगा। BNB पे जैसे ही मैं क्लिक किया, करते ही मैं यहाँ से BNB से अमाउंट को विड्रॉ करना है, तो मैं विड्रॉ वाली ये वाली ऑप्शन पे मैं क्लिक करूंगा।
सेंड वाया क्रिप्टो नेटवर्क, ये वाली ऑप्शन को आप सेंड वाया क्रिप्टो वाली जगह पे आप क्लिक करेंगे। गॉट इट। जो आप कॉपी किए थे इस जगह पे, ये एड्रेस पे आप इसको पेस्ट करेंगे। मैंने पेस्ट किया। पेस्ट करते ही नेक्स्ट ऑप्शन नीचे में आपको ये नेटवर्क शो करेगा। नेटवर्क में आप क्लिक करेंगे, जैसे ही all time B N B smart chain B E P twenty ही आपको सेलेक्ट करके रखना है। फर्स्ट वाली ऑप्शन, ये जो आपको ऊपर में शो कर रहा है, ये वाली ऑप्शन को आपको क्लिक करके रखना है। तो मैंने ये क्लिक किया। इसके बाद आपको नीचे जगह पे अमाउंट वाली जगह पे मैक्स, ये जो है मैक्स वाले जगह पे मैं क्लिक करूंगा, मैक्स। तो बीएनबी का जितना अमाउंट था वो मैक्सिमम अमाउंट वो है, वो मैं ट्रांसफ़र कर दे रहा हूँ फिनटोच में। विड्रॉल में क्लिक करूंगा, कंफर्म में मैं क्लिक करूंगा। कंफर्म में क्लिक करते ही हमसे हमारा ईमेल आईडी वेरिफिकेशन प्लस हमारा मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन ये करेंगे। तो मैं ईमेल और मोबाइल ये दोनों ही वेरिफिकेशन कर रहा हूँ। मैं जैसे ही पिन दिया, पिन देने के बाद सबमिट करेंगे। सबमिट देते ही विड्रॉल सक्सेसफुल। विड्रॉल सक्सेसफुल होते ही मैं व्यू हिस्ट्री में जाऊंगा और मैं ये प्रोसेसिंग जो दिखा रहा है मैं थोड़ा स्क्रॉल डाउन करते रहूँगा, स्क्रॉल डाउन करते रहूँगा। तब तक स्क्रॉल डाउन नहीं करता रहूँगा जब तक ये हमारा अमाउंट कंप्लीटेड नहीं दिखाता है। जैसे मैं स्क्रॉल डाउन किया हूँ, मैं बीएनबी में देख पा रहा हूँ कि हमारा अमाउंट कंप्लीटेड हो चुका है। इसके बाद ये अमाउंट यहाँ से कंप्लीट होकर के हमारा फिंटोज में गया है। तो मैं फिंटोज में जाऊँगा, फिर से फिंटोज में जा कर के हमारा वॉलेट में, वॉलेट में यहाँ पे मैं देख पा रहा हूँ कि हमारा वॉलेट में अमाउंट आ चुका है 4.91 या 0.0151 अमाउंट आ चुका है। सेम, सेम इस तरह ही हमें फिर से यहाँ पे USDT BEP 20, यहाँ पे काफ़ी चीज़ दिखेगा। USDT TRC 20 है, U, USDT BEP है, U R, USDT ERC 20 है। तो आपको मेनली मैं रेफर, प्रेफर करूँगा कि आप लोग USDT BEP 20 करें क्योंकि इसमें चार्जेस कम लगते हैं। तो मैं भी USDT बी पी ट्वेंटी पे क्लिक किया। फिर से वो सेम आप अमाउंट को यहाँ पे रिसीव कर रहे हैं, इसलिए आप एक रिसीव वाले बटन पे क्लिक करेंगे। रिसीव वाले बटन पे क्लिक किए, फिर से आपको कॉपी को, एड्रेस को कॉपी कर चुके हैं। अब मैं फिर से बाइनेंस में आऊँगा। बाइनेंस में आते ही बाइनेंस में मैं हमारा USDT शो कर रहा है। वॉलेट में जाऊंगा, जस्ट अ मिनट, मैं वॉलेट में गया। वॉलेट में जा कर के मैं USDT, ये वाली USDT में हमारा अमाउंट है, ये वाली जगह पे, या आप सर्च में भी जा कर के यहाँ पे सर्च कर सकते हैं USDT T R U S T USDT पे क्लिक करेंगे। USDT पे क्लिक करते ही मैं यहाँ से USDT को विड्रॉ कर रहा हूँ, मीन्स मैं इस जगह पे क्लिक करूँगा। विड्रॉ पे क्लिक करते ही आपसे नेटवर्क पूछेगा, ये सेंड वाया क्रिप्टो नेटवर्क, आप इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही जो मैं फिंटोज का कॉपी एड्रेस जो कॉपी किया था यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा। पेस्ट करते ही मैं नेटवर्क पे आऊँगा, इस जगह पे क्लिक करूँगा। नेटवर्क पे क्लिक करते ही पहला ऑप्शन, ऑलवेज पहला option B E N B smart chain पे मैं क्लिक करूँगा। इसके बाद कंफर्म, इसके बाद यहाँ पे मैं $101 पे मैं या $170, चलिए मैं $101 ही यहाँ से मैं विड्रॉ कर रहा हूँ। $101 यहाँ पे मैं विड्रॉ किया, कंफर्म में क्लिक किया। कंफर्म पे क्लिक करते ही आपको सेम प्रोसेस वही आएगा, आपका सिक्योरिटी वेरिफिकेशन, जिसमें आपका मोबाइल नंबर, सेम सेम आपका email ID, confirm, withdraw confirm. View history में जाएंगे, ये पेंडिंग दिखा रहा है, पेंडिंग पे क्लिक करेंगे। तब तक इसको रिफ्रेश करते रहेंगे जब तक वो कंप्लीट ना शो करे। अब मैं देख पा रहा हूँ कि यहाँ पे ऑलरेडी हमारा कंप्लीटेड दिखा रहा है, मीन्स यहाँ से USDT ट्रांसफ़र होकर के हमारा फिंटोच में चला गया है वॉलेट में। मैं फिर से फिंटोच वॉलेट खोलूँगा।
फिंटोज वॉलेट, यहाँ पे हमारा इस जगह पे आप देख पा रहे हैं हमारा USDT आ चुका है BEP twenty. इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, बस होम पेज में जाना है और आपका ये वाली ऑप्शन गो फाइनेंस, ये वाली ऑप्शन पे क्लिक करना है। जस्ट आप गो फाइनेंस में क्लिक करेंगे, यहाँ पे इंटर अमाउंट की जगह पे अमाउंट इंटर करेंगे। जस्ट अ मिनट, आप इन्वेस्टमेंट वाली जो कॉलम दिख रही है इन्वेस्टमेंट अमाउंट, ये वाली जगह, इस जगह पे आप इन्वेस्टमेंट अमाउंट लिखेंगे। तो आपको यहाँ पे फिंटोज आपको ज़्यादा अमाउंट इन्वेस्ट करने के लिए नहीं बोल रही है, आपका जितना अमाउंट हो सके वही अमाउंट आप इन्वेस्ट करें। तो आपको यहाँ पे मिनिमम आप मैं $100 यहाँ पे मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ। उसके बाद 100 अमाउंट इंटर करते ही ये ग्रैब इट नाउ पे क्लिक करना है। ग्रैब इट नाउ पे मैंने क्लिक किया। क्लिक करते ही यहाँ पे आप देख पाएंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन शो कर रहा है, ये वाली ऑप्शन री इन्वेस्टमेंट फंक्शंस, ये वाली ऑप्शन ऑटोमेटिक ऑन है। ऑटोमेटिक ऑन है मतलब आपका इन्वेस्टमेंट यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। पर डे $1 करके आपको इन्वेस्टमेंट में अमाउंट में मिलेगा। अगर आप ये ऑन रखते हैं कंटिन्यू इस जगह चीज़ को, तो 7 डेज़ के बाद आपका अमाउंट कंपाउंडिंग में चला जाएगा। और अगर इसको ऑफ कर देते हैं तो आपका कंपाउंडिंग नहीं होगा और आप कभी भी अपना इन्वेस्टमेंट अमाउंट निकाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कंफर्म में क्लिक करता हूँ। कंफर्म में क्लिक करते ही नेक्स्ट स्टेप, नेक्स्ट स्टेप करते ही आपका पासवर्ड इंटर करेंगे। हमारा पासवर्ड इंटर हो चुका है। अब इंटर करने के बाद ही ओके, ओके करते ही थोड़ा वेट करना पड़ेगा। ये फेल बता रहा है, ऐसा कोई बात नहीं है, जस्ट, uh, नेटवर्क इशू होने के चलते वैसा दिखाता है। जस्ट अ मिनट, ये हमारा इन्वेस्टमेंट हो चुका। यहाँ पे देख पा रहे हैं आपका इस जगह पे ये अमाउंट जस्ट मैंने अभी अमाउंट इन्वेस्टेड हुआ है, ये आपका देख पा रहे हैं। टाइमिंग भी आप देख पा रहे हैं, ये टाइमिंग हमारा मैच कीजिए घड़ी से और ये सेम मैच हो रहा है। ये मैंने जस्ट अमाउंट अभी इन्वेस्ट किया हूँ। और यहाँ पे आप जस्ट आप लेंडिंग में जाएंगे, लेंडिंग में जाते ही आपका इन्वेस्टेड अमाउंट भी यहाँ पे शो करना स्टार्ट हो, हो जाएगा। नेक्स्ट डे आप सेम इस टाइम में ही, टाइम के बाद ही आप आपका खुद का अमाउंट पे प्रॉफिट देख पाएंगे। इस जगह पे, इस जगह पे आपका प्रॉफिट शो करना स्टार्ट होगा। तो आज के लिए वीडियो के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग का सबको देखने के लिए। अगर हमारा यूट्यूब चैनल पे अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और इसी तरह मज़ेदार वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, धन्यवाद।